नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी zee5 पर मिथ्या का सीज़न टू देखकर कंप्लीट किया है। सीज़न टू में भी पहले की तरह ही छः एपिसोड हैं, आधे आधे घंटे की लेंथ है। एंड सीज़न टू के बारे में मैं ऐसे कहूँगा कि जैसा सीज़न वन था बिल्कुल वैसा ही सीज़न टू भी है। एंड यहाँ पर चीज़ें यूँ होती हैं सीज़न टू में इस दफ़ा कि हमको मालूम है कि सीज़न वन के एंड में जूही अधिकारी यानी कि हुमा कुरैशी का जो किरदार है उसने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था धुंध। अब वो जो बुक है वो काफ़ी बड़ी हिट हो चुकी है। एंड यहाँ पर एक बंदा है जिसका नाम अमित चौधरी बताता है, नवीन कस्तूरिया ने उस किरदार को प्ले किया है जिसके बारे में हमको कुछ भी जानने को नहीं मिलता है। तो अमित चौधरी, अमित ये बोलता है कि जूही अधिकारी ने उसकी जो बुक है धुंध, जो बहुत बड़ी हिट हो चुकी है, उस धुंध को उसने अमित की मैन्यू स्क्रिप्ट से कॉपी किया है। एंड उसके बाद यहाँ पर जो जो किरदार है, the most irritating character from season one is back here to torture us again, and वो किरदार है none other than Rhea Rajguru. And इतना इरिटेटिंग कैरेक्टर ये है कि मैं क्या ही बताऊं। वो किरदार फिर से जूही अधिकारी की ज़िंदगी में लौट करके आता है अपनी सज़ा काटने के बाद, एंड उसकी ज़िंदगी में फिर से वो उथल पुथल मचा देती है आते ही। एंड उसके बाद इस शो में कुछ भी नहीं होता है, बस वो अपने इन्हीं परेशानियों से जूझती रहती है जूही अधिकारी। एंड इसका क्या है रिया राजगुरु का कि उसको बस उसको किसी तरीके से परेशान करना है, बस कुछ भी नहीं है इस शो में कहानी के नाम पर। और इसको तो साइड में रखो, कहानी किरदारों को तो साइड में रख ही दो, उम्मीद भी इन लोगों से करी ही क्या जा सकती है। इस शो का जो डायरेक्शन है वो भी बहुत ज़्यादा घटिया है, जो राइटिंग है, जो पेसिंग है, जो स्क्रीन प्ले है वो भी बहुत ज़्यादा बकवास है पूरी तरीके से। सीजन वन की तरह ही इस शो में ना तो डेप्थ है, ना फील है, ना सोल है, ना वाइब है, ना इमोशन है, ना कोई भी फील है। कुछ भी ऐसा नहीं है कि किरदारों के साथ, इस शो की दुनिया के साथ हमें इमोशनली या किसी भी तरीके से इन्वेस्ट हो पाएँ, कनेक्ट कर पाएँ, रिलेट कर पाएँ, किसी भी किरदार को लेकर अच्छा बुरा फील हो, कोई खुशी हो, कोई दुख हो, कुछ भी नहीं है। निहायत ही स्लो पेसिंग है, राइटिंग बहुत ज़्यादा ख़राब है और सिर्फ और सिर्फ बोर करता है। आधे आधे घंटे की ये जो एपिसोड है ना, बहुत बहुत लेंथी फील होते हैं। ऐसे फील होते हैं कि यार मैं कब से देख रहा हूँ, ये ख़त्म क्यों नहीं हो रहा है, वो वाला हाल हो गया था। एंड मैं इसको बीच में ही छोड़ देना चाहता था, लेकिन फिर भी मैंने किसी तरीके से इस शो को देखा। एंड बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही सीजन वन भी था जो बहुत ज़्यादा घटिया था उस वक्त 2022 में जब वो रिलीज़ हुआ था। तो मैंने उसके दो एपिसोड को देखकर review किया था। अभी पिछले दो दिन पहले मैंने इसका सीज़न वन दोबारा से देखा, उसके बाद सीज़न टू आज अभी देखा। एंड बिल्कुल वैसा ही ये शो है जैसा कि सीज़न वन भी था। एंड एक मोमेंट था इस शो में, इन लोगों की बेवकूफ़ी की आप हद देखिए कि यहाँ पर फिफ्थ एपिसोड में एक मोमेंट आए, एक, एक सीन आए जब ये जो माँ है जूही अधिकारी, ये अपने बेटे की खुद की किडनैपिंग प्लान करती है जो उसका बायोलॉजिकल सन है।
एंड उसका उसका टेक ये है कि उसने ये किडनैपिंग इसलिए की है जिससे कि उसका जो बच्चा है उसको कोई और छीन न ले। अब मैं ये सोच रहा था कि यार तू प्रोफेसर है, पढ़ी लिखी है, अनपढ़ गवार नहीं है, जिसको कुछ भी अता पता नहीं है, कानून व्यवस्था के बारे में तुमको बहुत अच्छे से मालूम होगा, तुम्हारा बायोलॉजिकल सन है, तुम्हारा बच्चा है, कोई भी उसको ऐसे ही क्यों छीन लेगा या कुछ भी कर देगा। वो हाँ प्रोफेसर है, ऊपर से उसको ऑक्सफोर्ड से ऑफर आया हुआ है और उसकी ऐसी सोच है। तो ये सोच जो है वो एक्चुअली इस किरदार की नहीं है, इस शो के राइटर डायरेक्टर की है, जिन्होंने, जिनके दिमाग से ये महान आइडिया बाहर निकल के आया है। तो बस यही है इस शो में। उसके अलावा जैसा कि मैंने कहा कुछ भी नहीं है। राइटिंग पेसिंग बहुत ज़्यादा घटिया, बकवास और बाहियात है, पूरी तरीके से इरिटेटिंग, बोरिंग और घटिया ये शो है। हाँ, कुछ अच्छा अगर है तो वो है सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंसेज। रिया राजगुरु का जो किरदार है भले ही इरिटेटिंग हो, लेकिन जो एक्टिंग है वो मैं अच्छी कहूँगा। Juhi अधिकारी का जो किरदार है जिसको हुमा कुरैशी ने प्ले किया है वो भी मैं कहूँगा कि अच्छा था। एंड अमित चौधरी जो किरदार है, नवीन कस्तूरिया ने जिसको प्ले किया है, उस किरदार के बारे में हमको कुछ भी जानने को नहीं मिलता है, उसकी बैक स्टोरी के बारे में कुछ भी पता नहीं चलता है। बस वो किरदार जो है यहाँ पर टपक पड़ा है और वो हमको परेशान करता रहता है पूरे टाइम। सो ये हैंड इस शो का इतना ही नहीं है, सीजन थ्री भी आएगा। दाद देता हूँ इन लोगों की कॉन्फिडेंस की मैं, मुझे भी इतना कॉन्फिडेंस चाहिए कि इतना घटिया शो बनाने के बाद भी इन लोगों को सीज़न थ्री लाने का जुनून है, जज्बा है, इन लोगों में अभी तक दम है कि वो सीज़न थ्री भी इस शो का लेकर के आएंगे। एंड एक घटिया चीज़ और है, जैसा कि सीज़न वन में थी, एपिसोड ख़त्म होने से दो मिनट पहले, एंड क्रेडिट आने से दो मिनट पहले ये लोग क्या दिखाते हैं कि three days later, eight days later, seven days later, मतलब वही फिजूल का एक सस्पेंस बनाने की कोशिश की है कि लोग किसी तरीके से आगे इस शो को कंटिन्यू करें। एंड फर्स्ट एपिसोड जो है वो इस शो का फ्री में अवेलेबल है। तो बस ये है, बाकी इंटेंसिटी, एक्साइटमेंट, कोई थ्रिल, कोई सस्पेंस यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। ज़ीरो ट्रीटमेंट के नाम पर ये शो है। So in the end I will be just one star out of five इस शो के लिए। आप लोगों ने देखा है, देख रहे हैं, अपने टेक्स्ट लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing off, thank you. And मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि मैंने अपनी रात काली की है इस घटिया शो के लिए।